अरे हम जीव दया भारत का सेवा ही बस काम है। सहभागी बन पुण्य कमालो, सबसे ये आह्वान है। प्रणम्य सागर गुरु महाराज की सोच का ये परिणाम है। सहभागी बन पुण्य कमालो, सबसे ये आह्वान है। सबसे ये आह्वान है। अरे हम योग प्रणेता ने ये पावन दीप जलाया है। साधर्मी का बने सहारा, बीड़ा ये ही उठाया है, बीड़ा ये ही उठाया है। चलो उन्हें खुशियों से मिलाएं, बड़ा पुण्य का काम है। सहभागी बन पुण्य कमालो, सबसे ये आह्वान है, सबसे ये आह्वान है। जीवों के भोजन का प्रबंधन, असमर्थ बच्चों को शिक्षा, रोजगार की करें व्यवस्था, मांगे ना कोई भिक्षा, मांगे ना कोई भिक्षा। अरे हम जीव दया भारत बस करती ये ही काम है। सहभागी बन पुण्य कमालो, सबसे ये आह्वान है, सबसे ये आह्वान है। गाय धरा पे रहे सुरक्षित, गौशाला है बनवाई। जीव जंतु की भोज व्यवस्था सुंदर रूप से करवाई, सुंदर रूप से करवाई। साधर्मी भूखा न सोए, रखना सबका ध्यान है। सहभागी बन पुण्य कमालो, सबसे ये आह्वान है, सबसे ये आह्वान है। साधर्मी रोगी के इलाज को हम मिलके हैं करवाते। जाने कितने असहायों को राशन घर में पहुंचाते, राशन घर में पहुंचाते। लक्ष्य हमारा उन चेहरों पे लानी बस मुस्कान है। सहभागी बन पुण्य कमा लो, सबसे ये आह्वान है, सबसे ये आह्वान है। दान धर्म ही साथ जाएगा, बाकी सब तो धोखा है। पुण्य के भागी बन जाओ, ये बड़ा ही पावन मौका है, बड़ा ही पावन मौका है। जुड़ के जीवन सार्थक कर लो, पावन ये अभियान है। सहभागी बन पुण्य कमा लो, सबसे ये आह्वान है, सबसे ये आह्वान है।
इसके लिए भी क्या ये संबोधन हो सकता है? मोह मत कर, प्रमाद मत कर, रे जीव बुझ बुझ, जागृत हो, जागृत हो। बुझ माने जागृत हो, बोध को प्राप्त हो। जो तेरा मन प्रमाद में डूब जाता है, तेरा मन जो मोह में गाफिल हो जाता है, उससे मन को हटा। हर किसी चीज में जो तेरे सामने आती है तो उसी में मोह करने लग जाता है। जो कुछ भी तेरे पास रखा होता है तो उसी में मोह करने लग जाता है। जिस किसी भी चीज को तू अपना कह देता है तो उसी में मोह करने लग जाता है। जो कोई भी चीज तेरे निकट आ गई वह तेरी हो गई, तू उसी को अपना मानने लग जाता है, तो उसी में मोह करने लग जाता है। कोई भी चीज, चाहे वो चेतन हो, अचेतन हो, आदमी हो, औरत हो, कोई पदार्थ हो, कोई भी चीज हो जो निकट में आए, अपने पास में वो कोई चीज रहे तो उसी में उसका मोह होने लग जाता है। और मोह का मतलब बस ये मेरा है, ये मेरा है। जब ये मेरा है इस तरह का विचार आएगा तो ये मोह हो गया। और इस मोह को आचार्य कहते हैं ये रिपु है। रिपु माने शत्रु है, क्योंकि यह भी एक पाप है। मोह रूपो रिपु पाप, कसाय भट साधन। कसाय के जो भट होते हैं, योद्धा होते हैं, ये इसको और साधन के रूप में इसके साथ रहते हैं। सेना होती है, राजा होता है, तो राजा को बल मिलता है सेना से, और सेना को बल मिलता है राजा से। सेना सुशोभित होती है राजा से, राजा को बल मिलता है सेना से। तो ये मोह एक राजा है, कसाय इसकी साधन है, सेना है। इन्हीं साधनों के कारण से ये मोह बढ़ता है, मोह को वह बढ़ा लेता है। तो जब भी मोह बढ़ेगा कसाय बढ़ेगी। यूं कहें कि कसाय बढ़ाने पर आदमी के अंदर मोह बढ़ जाता है और वह मोह उसके लिए पाप बंध का कारण हो जाता है। तो यह भी प्रक्रिया भीतर चलती रहती है। आप अपने पुण्य के उदय में अगर मोहित हो रहे हैं तो पुण्य के उदय में भी आप पाप कर रहे हैं। समझ पा रहे हैं क्या निष्कर्ष निकल रहा है इतना गणित बताने का? अगर हम अपने पुण्य के उदय में भी मोहित हो रहे हैं तो वह पुण्य का उदय भी चल रहा है और पाप का बंध भी चल रहा है, क्योंकि वह मोह आपको पर वस्तु के साथ में जोड़ करके उससे अपना अपनापन बना करके आपके अंदर वह पाप का आश्रय करा रहा है। तो उस जीव के लिए भी वह संबोधन देना होता है कि यह भी मोह है, इसको भी छोड़। अगर ये मोह नहीं होता, अगर ये पाप नहीं होता, तो तीर्थंकर क्यों त्यागे, क्यों त्यागे? पुण्य के उदय में सब अच्छा चल रहा था, अचानक से उन्हें क्या स्मरण हुआ आया, अचानक से उन्हें क्या याद आ गया कि उनकी बुद्धि एकदम से पलटी खा गई। ये मैं क्या कर रहा हूं, ये मैं कहां बैठा हूं, ये मैंने कितना समय राजपाट में निकाल दिया, ये मैं कहां मोह में पड़ा हुआ हूं, मैंने प्रमाद में गाफिल होकर के कितना समय, कितनी उम्र अपनी व्यर्थ कर दी, ये सब तो संसारी जीवों के काम हैं, मैं परमार्थ से अपनी आत्मा का कल्याण करता, मैं ये कहां पड़ा हुआ हूं। ये विचार उनके अंदर कभी आता है कि नहीं आता? बताओ कब आता है? हा? आता है कभी? कब आता है बताओ, कब आता है बोलो तो? है? वैराग्य के समय। यानी ये विचार आता है वैराग्य के समय, या इस विचार के समय पर वैराग्य आ जाता है?
ये विचार का जो समय आए, इस विचार का जैसे ही उनके लिए योग्यता बने, ये विचार जैसे ही बने, उन्हें वैराग्य आ जाता है। आप कहते हैं कि वैराग्य का समय आने पर यह विचार आता है, लेकिन ये विचार जिस दिन कर लेंगे वो उसी दिन वैराग्य आ जाता है। यानी यह विचार करना ही बुझ बोध को प्राप्त होना है, यह विचार करना ही अपने आत्मा को उपलब्ध होना है। इसलिए ऐसे आत्माओं के लिए एक टाइटल लगा जाता है, आत्मवान। क्या कहते हैं इनको? आत्मवान। ये आत्मवान क्यों हो गए? पहले भी तो आत्मा ही थे, लेकिन ये आत्मवान नहीं थे। अब आत्मा है तो आत्मवान क्या होगा? धन है तो धनवान क्या होगा? धन है तो धनवान कब होगा? जब वह धन से अपने आप को जोड़ेगा। ये धन मेरा है, इस भाव के साथ में वो अपने आप को जब उस धन से जोड़ लेगा तो वो कहलाएगा धनवान। ऐसे ही मैं आत्मा हूं, जब वो अपने आप को इस आत्मा के भाव से जोड़ लेगा, मैं तो आत्मा हूं, तो वो कहलाएगा आत्मवान। और जब ये भाव नहीं आता कि मैं आत्मा हूं, मैं एक राजा हूं, मैं तीर्थंकर हूं, मैं बहुत पुण्यवान हूं, मैं बहुत ही सुंदर हूं, मैं बहुत ही श्रेष्ठ व्यक्ति हूं, ये सब भाव जब तक आ रहे हैं तब तक ये आत्मवान नहीं है, ये मोहवान है। कौन है? हाँ, तो मोहवान और आत्मवान ये दोनों चीजें साथ नहीं चलती, ये एक दूसरे के विपरीत हैं। संसार में हर प्राणी इन दोनों चीजों को साथ में लेकर के चलने की कोशिश करता है। हर दर्शन में, हर धर्म में, हर संप्रदाय में ये व्यवस्था बनाई गई है, भैया अपने कर्तव्यों को करो, अपने घर में रहो और ये भी बोध प्राप्त करते रहो जो हमें शास्त्रों में दिया गया है और तरह तरह के हमें इन पवित्र ग्रंथों में जो ज्ञान दिया गया है, इस ज्ञान के साथ भी जीते रहो। तो आदमी अपने अंदर वह ज्ञान भी प्राप्त करता रहता है और उसके साथ में उस मोह के साथ में जीता भी रहता है और दोनों तरह से चल करके वह अपना जीवन निकाल लेता है। भगवान की कृपा से हमारा जीवन बहुत अच्छा चल रहा है, ज्ञान भी मिल रहा है, सत्संगति भी मिल रही है, अच्छे काम भी बन रहे हैं, अपना घर परिवार भी अच्छा चल रहा है, एवरीथिंग is well managed.
तो ऐसे आदमी के लिए बड़ा सुकून रहता है जिंदगी जीने का और उसे अच्छा लगता है। अब जैसे ही जैन धर्म सामने आता है, ये जैन धर्म हर चीज को काटता चला जाता है, हर चीज की परतें उधेड़ते चला जाता है, हर चीज की डेप्थ में घुसता चला जाता है। ये जैन धर्म हर आदमी के अंदर के भावों को ऐसे काटता तोड़ता चला जाता है कि उसके अंदर उसे हिला देता है बिल्कुल। ये कौन सा धर्म? ये जैन धर्म ही है बस। बाकी सब धर्म में मजे करो, अच्छे से रहो, अच्छा घर बना लो, अच्छी जिंदगी जियो, अच्छा पैसा कमाओ, बस ठीक है। किसी दूसरे का बुरा मत करो, कभी किसी के साथ अन्याय मत करो, कुछ ना करो, अच्छी जिंदगी जियो, ये करते रहो। तो हर धर्म इसको अच्छा कहता है और हर धर्म यहीं पे समाप्त हो जाता है। बस इतना ही अच्छा जीवन है। सत्य के साथ जियो, प्रेम के साथ जियो, सबके साथ हिल मिल करके रहो, किसी की बुराई मत करो, किसी की निंदा मत करो, किसी का बुरा मत सोचो, बस इससे अच्छा जीवन और क्या होगा। तो हर धर्म के अंदर ये अच्छाइयां हैं और इन्हीं अच्छाइयों पर हर धर्म यहीं से शुरू होता है, यहीं पर समाप्त हो जाता है। इससे आगे हर किसी भी धर्म में कोई गति नहीं है। ज्यादा है थोड़ा सा भगवान की भक्ति कर लो, भक्ति में डूब जाओ, ज्यादा है तो भगवान की भक्ति करते करते ध्यान में डूब जाओ, बस इतना ही ठीक है। इससे ज्यादा कुछ भी और करने को होता नहीं है और इससे ज्यादा करने के लिए कोई धर्म कहता भी नहीं है। अब ये जैन धर्म है, अब इसे क्या कहूं, बड़ा निष्ठुर धर्म है ये। कैसा? निष्ठुर। निष्ठुर समझते हो क्या होता है? हाँ, किसी पर दया ही नहीं करता और कहता है कि सबसे बड़ा धर्म दया करना इसी जैन धर्म में ही समझाया जाता है। <laughs> नहीं समझ आ रहा? सबसे ज्यादा अहिंसा और दया के गुणगान जैन धर्म में ही गाए जाते हैं। और जैन धर्म में और घुसते चले जाओ, घुसते चले जाओ, घुसते चले जाओ तो ऐसा लगता है कि सबसे ज्यादा निष्ठुर यही धर्म है। अब देखो तीर्थंकरों को देखो, कितने अच्छे राजकुमार से घर में बैठे हैं, है ना, और क्षायिक सम्यक दृष्टि है, और सम्यक दृष्टि जीव के लिए क्या पुण्य क्या पाप, है ना, अपने आप सब जिसका भाव सब जीवों के प्रति कल्याण का है, सब जीवों के प्रति दया का भाव है, सबके लिए वह हितकर सोचने वाले हैं, हितकर करने वाले हैं, और घर में रहकर के भी वो बिल्कुल घर से निर्लिप्त हैं, कोई उनके अंदर किसी भी व्यक्ति का या वस्तु का कोई मोह नहीं है, सब में वह शांत हैं, कभी गुस्सा नहीं करते, कभी मायाचार नहीं करते, कभी परिग्रह की कोई लालसा नहीं रखते। अब ऐसे जीव को भी ये धर्म संबोधन देने लग जाता है। क्या सुन रहे हो? हाँ, ऐसे जीव को भी यह गाथाएं प्रेरित करने लग जाती हैं, रे जीव मां मुझ। अब क्या मां मुझ, इतना अच्छा जीवन चल रहा है, किसी भी गृहस्थ का इतना अच्छा जीवन नहीं होगा जितना अच्छा जीवन एक तीर्थंकर का घर में रह करके होता है। कोई पाप नहीं, न पाप का विचार है, न कोई पाप का कार्य है, न कोई हिंसा है, न परिग्रह है, और न उन्हें किसी से मोह है कि भाई इंद्र आया है, अब तू बहुत देर तक मेरे साथ रहा, अब क्यों जा रहा है, यहीं पर रहना, मेरे साथ में ही रहना, अच्छा लग रहा था, अब तू मुझे छोड़ के कहां स्वर्ग में जा रहा है। तो वो कह रहा है नहीं नहीं, अब मैं फिर आऊंगा आपके बाद, जब दोबारा आपका जब कोई कल्याणक होगा ना तब मिलूंगा, <laughs> तब आऊंगा, तब तक के लिए सी ऑफ। तो उन्हें उससे कोई मोह उत्पन्न हो जाए कि नहीं नहीं तू मत जा, यहीं रुक जा, रह जा, अच्छा लग रहा था, बहुत रोजाना अच्छा अमृत खिलाता था, वो अमृत की व्यवस्था तो मैं दूसरों से करवा दूंगा, लेकिन मुझे जाना है, मुझे और भी दूसरे <laughs> काम है। तो वो चल देता है। तो ये कभी दुखी होते हैं बालक? नहीं समझे? ये रोजाना हमें खिलाते हैं, पिलाते हैं, अमृत दिलाते हैं और तरह तरह से हमारी जो है सेवा करते हैं और देख रेख करते रहते हैं। ये इंद्र अंकल जी आए थे, अब ये जा क्यों रहे हैं? इंद्र भी अंकल जी बन जाएंगे ना बच्चे के लिए। अब अंकल जी कहाँ जा रहे हो? नहीं बेटा, अब मुझे अपने स्वर्ग में भी जाना है, कहीं तेरे जैसे और बच्चे पैदा हो गए हो तो उनको भी तो देखना है, उनके भी तो कल्याण करना है, और भी काम है मुझे, एक ही तेरे साथ रहने का थोड़ी ना है। तो फिर यहां कौन रहेगा? नहीं नहीं, मैं अपने बहुत सारे सेवकों को लगा दूंगा, तो चिंता मत कर, अमृत तुझे रोजाना मिलेगा। तो बच्चा दुखी हो जाए, uncle ji mummy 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 uncle कहाँ गए? महावीर पूछ रहे चित्रशिला से, मम्मी अंकल जी कहाँ गए? वो रोजाना आते थे, देखने में अच्छे लगते थे, बड़ी सेवा करते थे, मुझे ऐरावत हाथी पे बिठाते थे, घुमाते थे, वो अंकल जी कहाँ गए? क्या सुन रहे हो? अब उस बेटे को इतना भी मोह नहीं है, ये समझो आप।
उसको उन अंकल से भी मोह नहीं है। आपका बेटा होता तो बेटा क्या, आप भी होते तो कम थोड़ी ना होते। एक बार अगर कोई ऐरावत पे घुमा दे तो क्या आप ऐरावत से फिर उतरना चाहोगे क्या, ये बताओ। अच्छा, एक बार कोई फ्री में भी आपको कोई अच्छी गाड़ी में बिठा ले और घुमा दे, और फिर एकदम से घुमाने के बाद में कहे भाई चलो आ गया अपना स्थान, अरे इतनी जल्दी आ गया। तो उसको ना ऐरावत से मोह है, ना इंद्र से मोह है, ना घर में किसी से मोह है। अब ऐसे जीव को भी ये आचार्य छोड़ नहीं रहे। नहीं समझ में आ रहा, ये गाथाएं छोड़ नहीं रही, उसको भी ये संबोधन दे रहा है, उसके लिए भी संबोधन है कि नहीं? ये संबोधन कब तक चलेगा? हाँ, जब तक कि वह बिल्कुल आत्मवान हो ना जाए। एक मोहवान और एक आत्मवान। आत्मवान यानी बस आत्मा ही तेरी हो तो आत्मवान। जैसे धन तेरा होता है तो तू धनवान हो जाता है, ऐसे ही आत्मा तेरी हो जाए तो आत्मवान, मोह तेरा है तो मोहवान। अब दुनिया को तो लगता है कि इनको कोई मोह है नहीं, नहीं समझ आ रहा। तीर्थंकरों के लिए जब भी कोई उनका चरित्र चित्रण किया जाता है, कभी किसी ने सुना, किसी पुराण में देखा, कभी कहीं लिखा हो कि इनको कोई मोह होता है? देखो एक बड़ी बात समझने की है, पुराण ग्रंथों में कभी तीर्थंकरों के लिए नहीं लिखा जाता कि ये किसी से मोहित हो रहे हैं। आपने कभी नहीं सुना होगा, ना उन्हें अपने माता पिता से मोह होता, ना उन्हें इंद्र से मोह होता, ना उन्हें घर परिवार में जो भी लोग उनकी सेवा करने वाले होते उन्हें किसी से मोह होता, किसी से भी मोह नहीं होता। अब जब मोह नहीं है तो फिर उन्हें इस मोह में कैसे कहा जाए कि इस मोह को छोड़ो? और उन्हें खुद भी ये स्मरण होता है कि मैंने इतना समय कहां व्यतीत कर दिया, इस मोह में मैं कहां पड़ गया। और उनके अंदर कोई मोह है नहीं है। और उन्हें जब समय आता है, जब इस तरह का विचार आता है, तब उन्हें लगता है कि ये समय हमने मोह में व्यतीत कर दिया। तो सुन रहे हो कि नहीं आप लोग? ये मोह की भीतरी बातें कर रहा हूं मैं, गहराई की बातें बता रहा हूं, शास्त्रों के शब्दों में उलझाना नहीं चाहता। ये सराग सम्यक दृष्टि, ये वीतराग सम्यक दृष्टि, ये छायक, ये सब इनमें उलझने की जरूरत नहीं है। ये समझने की जरूरत है कि उस जीव में मोह नहीं है, ये तो हम बाहर से देख रहे हैं। किसी भी पुराण में ये नहीं लिखा गया कि उन्हें किसी भी जीव से मोह होता है या किसी भी खाने पीने की चीज से मोह होता है, किसी भी चीज से कोई उन्हें मोह होता है, ऐसा किसी पुराण में किन्हीं आचार्यों ने लिखा नहीं।
अमृत मिल रहा है तो हमें अमृत ही मिलना चाहिए, और कोई थोड़ा सा भी कम हो गया, फीका हो गया तो उन्हें फिर रोना आ जाए कि भाई नहीं नहीं ये मीठा कम है, आज इसकी क्वालिटी कैसे बदल गई। <clears throat> ऐसा कभी कुछ होता है कि नहीं? नहीं होता। आप तो इतने ज्यादा श्रद्धालु हो तीर्थंकर भगवान के कि आप तो तीर्थंकर के बारे में कुछ सोच भी नहीं सकते। नहीं समझ आ रहा? उनके बारे में आपको कुछ सोचना भी पाप लगेगा। वो तो हम ही है कि पाप पुण्य से किसी को डर नहीं लगता अपने को, बस वो हम सोचा जा रहे हैं आपको। उनके अंदर भी यह भाव कभी आता है कि नहीं आता? और अगर नहीं आता तो बिल्कुल ही जब उन्हें किसी से मोह नहीं है तो आखिर उन्हें एक समय पर यह सब याद क्यों आता है? मैंने मोह में इतना समय निकाल दिया, मैंने प्रमाद में इतना समय निकाल दिया, और ये जो उन्हें समय आता है, इस समय को जो आप कहते हो वैराग्य का समय है, तो इस समय पर उन्हें अब किससे वैराग्य? वैराग्य तो पहले से ही है। क्यों पंडित जी? राग तो किसी से है ही नहीं है, मोह तो किसी से है ही नहीं है। आपने देखा ही है, किसी भी चीज से मोह नहीं होता। कभी वो यूं नहीं कहते अपने घर में मेरा विवाह करा दो, मैं बड़ा हो गया, मुझे अच्छी राजकुमारी चाहिए। किसी ने कहा? भूलते नहीं हो, इतने पुराण पढ़ते रहते हो, पढ़ पढ़ के इतने। <laughs> कभी नहीं कहा ना है? चक्रवर्ती भी अगर तीर्थंकर होंगे तो भले ही उनके 96,000 रानियां हो गई होंगी, विवाह हो गए होंगे, लेकिन कभी उन्होंने कुछ नहीं दी मांगा, अपने आप सब मिल गया, सब कुछ है उनके पास में। और राग किसी से है नहीं, मोह किसी से है नहीं। अब कैसे कहें उनसे तुम ये मोह छोड़ दो? अब समझो ये धर्म कितना निष्ठुर है कि उन्हें घर में अच्छे ढंग से भी रहने नहीं देता। बताओ धर्म अच्छा है कि बुरा है? बोलो अच्छा है। क्यों? वो अपनी थोड़ी ना है, अपना बेटा थोड़ी ना है वो <laughs> है, इसलिए अच्छा है। अपना बेटा करने लग जाए ऐसा तो मां रोने लग जाएगी, क्या कमी है घर में, क्यों निष्ठुर बन रहा है, क्यों तुझे मेरे ऊपर दया नहीं आ रही है। अब उसको दया नहीं आ रही है कि धर्म को दया नहीं आ रही है? नहीं समझ आया? उस जीव ने ऐसा धर्म सीख रखा है जो धर्म किसी की दया में बहता नहीं है, जो धर्म किसी के आंसुओं में बहता नहीं है, जो धर्म किसी की दया में मोहित होता नहीं है, ऐसा धर्म उसने सीख रखा है, उसके संस्कारों में पड़ा है। और ऐसा धर्म उसे जब याद आ जाए बस तभी वो सब कुछ छोड़ करके चलने लग जाता है। समझ पा रहे हो? ये धर्म बस उसे याद आ जाए, ये संस्कार उसका बस उसके अंदर उदय में आ जाए, और ये संस्कार उदय में आते ही उसके अंदर एक ऐसा बोध प्राप्त हो जाता है कि उस बोध में वह सोचने लग जाता है कि यह जो कुछ भी मैं अपना जीवन जी रहा था ये सब मोह में जी रहा था। अब देखो, कोई भी घर के लोग नहीं कहेंगे कि ये मोह में जी रहा था, पड़ोस के लोग नहीं कहेंगे मोह में जी रहा था, कोई भी रिश्तेदार नहीं कहेंगे कि ये मोह में जी रहा है, यहां तक कि आचार्य भी, ज्ञानी, प्रत्यक्ष ज्ञानी भी नहीं कहेंगे कि ये मोह में जीने वाला जीव है, लेकिन उस जीव को लग रहा है कि मैं मोह में जी रहा हूं। समझ आ रहा है? इसको कहते हैं मोहवान। आपसे अगर कोई मोहवान कह दे, आपसे अगर कोई मोही कह दे तो आपको बुरा लग जाएगा। कोई अध्यात्म ग्रंथ पढ़ लेते हैं, अपने अंदर एक सम्यक दर्शन का दृढ़ श्रद्धान रख लेते हैं, ऐसे अनेक जीव हैं, उनसे अगर कोई कह दे आप मोही हैं, उन्हें बुरा लग जाएगा। नहीं समझे? ज्ञानी है, कोई विद्वान है, उनसे अगर कोई कह दे आप मोही हैं तो उन्हें बुरा लग जाएगा। लेकिन क्या मोही होने के साथ साथ ज्ञानी होना एक साथ साथ चल सकता है? और अगर चलता है तो इसे चलने दिया जाता। दो ही कल्याणक बहुत अच्छे लगते हैं, कौन से? एक गर्भ के और एक जन्म के। ये तीसरा आता ही क्यों है? जब मोह के साथ में ही ज्ञान चल रहा है तो मोह उस ज्ञान को बाधित नहीं कर रहा है, और ज्ञानी ज्ञान में है, ज्ञानी अपने वैराग्य में है, ज्ञानी जागृत है, सब कुछ है। दुनिया के हर धर्म की किताब में यही मिलेगा, बस यहीं पर सब कुछ है।
इसलिए आप सुन लोगे अनेक ऐसे दार्शनिकों के प्रवचनों को, अनेक ऐसे संतों के प्रवचनों को कि दुनिया से भाग रहे हैं। दुनिया को भाग भाग करके तुम दुनिया से कहां जाओगे? घर छोड़ना माने दुनिया से भागना है। आप कईयों के प्रवचनों में आपको बात मिल जाएगी और वे उनके लिए भी प्रवचन कर लेंगे जो दुनिया से इस तरह से छोड़ करके निकले हैं, और जो घर में बैठे हैं बढ़िया कुर्सी पर चाय पीते हुए, चुस्की लेते हुए, वे उनके लिए कहेंगे ये सब दुनिया से भागने वाले लोग हैं, ये क्या जाने। भाई दुनिया में भाग करके जाओगे कहां? दुनिया में रहना है तो दुनिया में भाग करके अलग अपना स्थान बनाने की क्या जरूरत है? घर छोड़ने से ही क्या दुनिया छूट जाती है? घर छोड़ने से दुनिया छूट जाती तो पशु पक्षियों के भी कोई घर नहीं होते, वो अपने घर छोड़ छोड़ के भागते रहते हैं। आज यहां पर रैन बसेरा है, कल कहीं रैन बसेरा है, कल दूसरी जगह पर रैन बसेरा है। पक्षियों के झुंड देखते हो ना, रोजाना नए नए जगहों पर पहुंच जाते हैं उड़ उड़ करके, थोड़ी देर रुकते हैं, सुबह होती है फिर निकल जाते हैं, फिर आगे रैन बसेरा कर लेते हैं। तो इससे क्या मिलता है? तो घर छोड़ने से क्या मिल जाता है, भागने से क्या मिल जाता है? ये दुनिया से भागना है। मां को दुखी करना, पिता को दुखी करना, परिवार को दुखी करना, अच्छे साधन मिले थे उन साधनों को छोड़ करके अब दुख में रहना। अब ना सर्दी से बचने का कुछ है, ना गर्मी से बचने का कुछ है, ना कुछ है, और अब परेशान होना, जंगलों में रहना, वनों में रहना, अकेले रहना, दुखी होना। तो ऐसे धर्म की निंदा करने वाले लोग ऐसे बड़े बड़े दार्शनिक मिलेंगे, ऐसे बड़े बड़े पंडित मिलेंगे, ऐसे बड़े बड़े प्रवचनकार मिलेंगे, जो इस स्टेज से ऊपर उठने के लिए जैसे ही कदम उठाया जाता है वह निंदा पे उतर आते हैं। बड़े बड़े दार्शनिकों की आप बातें सुन लेना। ये ओशो एक नाम सुना होगा आपने, बहुत प्रवचन चलते हैं इसके। ये इसी तरह का व्यक्ति है। आप देखोगे कि ये खुद कैसे बिल्कुल ऊपर से नीचे तक अच्छे बढ़िया मखमली कपड़ों में ओढ़े बैठा रहता है और बैठा बैठा इस तरह की बातें करके लोगों के दिमाग को घुमाता रहता है, और लोग सुनते हैं और समझते हैं कि हाँ भाई बिल्कुल सही कह रहा है।
उसको लगता है कि दुनिया में जो मैं बोल रहा हूं बस वही सच है, और जो मैं जानता हूं बस वही ज्ञान है, और जो मैं बता रहा हूं बस वही प्रवचन है, उसके अलावा कोई कुछ नहीं है। इसलिए उसने दुनिया के हर धर्म की कमियों को तो ठीक ही है, अच्छाइयों को भी कमियां बनाने का उसके पास ज्ञान है, वो बनाया है उसने। अगर आपने गृह त्याग किया है, घर छोड़ करके निकले, कपड़े त्याग कर दिए, आप नग्न हो गए, आपने तपस्या कर ली, क्या कर लिया? किसी भी चीज की उपलब्धियों को आप एक क्षण में नकार सकते हो, और उसको नकारने में आपको देर क्या लगेगी? आपको सिर्फ मुंह से ही तो बोलना है। आपने क्या कर लिया? हम अगर किसी भी अच्छी चीज की कमियों को भी गिनाने चल जाएं तो कमियों पर भी आदमी का दिमाग चला जाएगा, तो वो भी इसको सही मानने लग जाएगा कि हाँ वास्तव में ये सब कमियां हैं। ये जैन लोगों ने ऐसा धर्म बना रखा है और उस धर्म के कारण से खुद भी दुखी होते हैं, दूसरों को भी दुखी बनाते हैं। और आज का जो ये समाज है, आज के जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, ये सब सुख में जीना चाहते हैं, सुख में रहना चाहते हैं, मोह में रहना चाहते हैं, तो उनके लिए वही अच्छा लगता है कि कभी हमें कोई ऐसी बात ना बता दे कि हमें अपना सुख छोड़ना पड़ जाए। और जब कोई उनसे कह दे कि तुम सुख में रहते हुए भी दुख धर्म कर रहे हो, सुख में रहते हुए भी तुम जिंदगी जी रहे हो, सुख में रहते हुए भी तुम्हारा जीवन जागृत है, तो उन्हें लगता है कि इससे बढ़कर के कोई अच्छा उपदेशक नहीं मिलेगा, हमें इसी को फॉलो करना है। और करते हैं लोग। कई लोगों के मन में एक विचार आ जाता है, एक वीडियो आजकल चल रहा है, कई लोग बता देते हैं, एक ने मेरे से आकर के कह भी दिया कि मेरा भाई उस वीडियो को सुनने के बाद में मुझसे कहता है कि देखो तुम थोड़ा दुनिया में और भी तो लोगों को सुना करो कि तुम अपने ही महाराज के प्रवचन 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 सुनती रहती हो, जब देखो तब वही द्रव्य संग्रह, वही प्रवचन सार, वही अष्टपाहोड़, वही वैराग्य शतक, कुछ दुनिया में और भी तो लोगों के व्यू देखा करो, सुना करो। देखो वो क्या कह रहा है। तो वो क्या कह रहा है, वो कहता है कि एक बार हमारे पास में कोई साधु आए, साध्वी आई, और उनके पैरों में पट्टी बंधी हुई थी। तो हमने उनसे पूछा कि पट्टी क्यों बंधी है? तो वो कहने लगी मैं पैदल चलती हूं और पैदल चलने के कारण से मेरे पैर छिल जाते हैं, तो मैं पट्टी बांध ली। तो जब पैदल चलने से पैर छिल जाते हैं, पट्टी बांध ली, तो जूते ही पहन लो, चप्पल ही पहन लो। नहीं नहीं, वो मेरे शास्त्र में नहीं लिखा इसलिए नहीं पहन सकती। तो वो कहता है तो शास्त्र में नहीं लिखा तो शास्त्र में लिख लो।
तो पहनने लग जाओ। तो इतनी सी बात कह करके उसने अपने सारे श्रोताओं को क्या कर दिया, उसने जैन धर्म की उस साध्वी की धज्जियां उड़ा दी। अब जब भी आप उस उपदेशक की बातें सुनोगे, प्रवचन सुनोगे, तो आपको लगेगा कि बात तो सच्ची है। भाई तुमसे सहन नहीं होता है, तुम्हें अगर पट्टी लगानी पड़ रही है तो फिर अब तुम जूती ही पहन लो, कपड़े की चप्पल ही पहन लो, क्या दिक्कत है। वो नहीं पहन सकती क्योंकि वो शास्त्र में नहीं लिखी। तो भाई शास्त्र के पीछे इतना पढ़ने की क्या जरूरत है। अब इस एक बात को लेकर के उसने सारी साध्वियों की, सारे साधुओं की धज्जियां उड़ा दी। अब हो सकता है कि उसके पास में कोई साध्वी पहुंची ना पहुंची, उपदेशकों के तो क्या है, दिमाग अपने आप उदाहरण बना लेते हैं। अब जो जैन श्रद्धालु ने ये सुन लिया तो अब वो क्या सोचता है कि बात तो देखो, वास्तव में ये जैन लोग बिना वजह कष्ट उठाते हैं, पैदल चलते हैं, पैरों में छाले पड़ जाते हैं, फिर कुछ ना कुछ लगाते हैं, और जब इनसे सहन नहीं होता है तो फिर चलते ही गाय को हैं। और अगर कभी खुदा ना खास्ता उसने देख लिया कि इनके पैरों में कुछ लगा हुआ है, मान लो कहीं कोई पट्टी लग गई है, कोई बैंडेड लग गई है, तो फिर वो कहेगा कि भाई फिर पैदल चलने का प्रयोजन ही क्या है, क्यों चल रहे हो। समझ आ रहा है? अब क्या करोगे? ये लोग ढोंग करते हैं, ये सब जिद्दी लोग होते हैं, अड़ियल लोग होते हैं, बस अपने शास्त्रों की बातें मानते हैं, जिंदगी जीना जानते नहीं, जमाने के हिसाब से चलते नहीं, शास्त्रों के हिसाब से चलते हैं, इसलिए इनकी जिंदगी कोई जिंदगी नहीं है। ऐसा उसने कह दिया और सुनने वालों को अच्छा भी लगेगा। ये सब क्या रूढ़िवादी लोग हैं, पुराने बातों पर ही बस घिसे पिटे जा रहे हैं, ना अपने पास में शक्ति है, ना कुछ वैसा करने का भाव है, बस किए जा रहे हैं, बहे जा रहे हैं। शास्त्रों को बदल नहीं सकते, शास्त्रों में लिखा नहीं इसलिए कर नहीं सकते, इसलिए क्या करें। यही तो रूढ़वादी लोग कहलाते हैं, इन्हीं को तो कहते हैं बस लकीर के फकीर बने रहना। सुन रहे हो? तो क्या करें, किसके शास्त्र पढ़ें? अब उसके शास्त्र पढ़ो जो सुना रहा है, मन हो जाएगा आपको, उसी के शास्त्र पढ़ो अब जो सुना रहा है। देखो कितनी बढ़िया बात कह दी उसने। शास्त्रों में नहीं लिखा है इसलिए ये लोग नहीं कर रहे हैं, और अगर ये शास्त्रों के विरुद्ध चल लेंगे तो उन्हें पाप लग जाएगा। आज का जमाना है और इस जमाने में भी ये लोग पुरानी रूढ़िवादिता के अनुसार अभी भी अपनी धारणा बनाए हुए हैं। इनसे बड़े अज्ञानी और कौन होंगे?
समझ में आ रहा है? अब क्या समझाओगे बताओ? उपदेशक को आप क्या समझा सकते हो? और जिसने उसका ये उपदेश सुन लिया है और उसकी भी अगर धारणा वैसी बन गई है कि ये सब साधु ढोंग करते हैं और इनसे ये सहन नहीं होता है, तो ये शास्त्रों के नाम पर भी उन चीजों को जबरदस्ती किए रहते हैं, तो उन्हें क्या समझाओगे बताओ? है कोई समझ आपके पास? और ये प्रॉब्लम एक महिला की हो गई, वो मेरे पास आके कहने लगी, देखो मेरा भाई ऐसा कह रहा है महाराज इस वीडियो को सुन करके कि तू कुछ और सुनती नहीं है, कुछ और पढ़ती नहीं है, तुझे बस महाराज के अलावा कुछ दिखता ही नहीं है, तुझे उनके ज्ञान के अलावा कुछ दिखता ही नहीं है, तो उन्हीं में लगी रहती थी। तो सुन ये देख क्या कह रहा है। और जैनी है दोनों, भाई बहन है, सुन रहे हो? अब भाई ऐसी बात उस बहन से कह रहा है, अब वो बहन को उत्तर देते नहीं बना तो मेरे पास आ गई। अब बताओ मैं क्या उत्तर दूं उसको? कोई भी चीज होती है अगर उसका उत्तर है, समाधान है, तो क्या हो सकता है? एक तो यह है कि हर कोई क्या हमेशा पैरों में पट्टी लगा के चलता है क्या? एक कॉमन सेंस में भी कुछ सोचने की बातें होती हैं। और उसके पास वो साध्वी आई, वो न जाने कौन सी साध्वी होगी। अब जैनों में भी दिगंबर भी हैं, श्वेतांबर भी हैं, समझ आ रहा है? कभी आपने ऐसे दिगंबर साधुओं को तो कभी ऐसे कपड़े और पट्टी लपेटे देखा नहीं होगा, नहीं समझ आ रहा? अब किसने क्या उदाहरण बना दिया, वो वास्तविक घटना है भी कि नहीं भी, ऐसे चिंतकों के मन में अपने आप विचार आते हैं, ये खुद अपने उदाहरण बनाते हैं और खुद ये फजीयत करके दूसरों की अपने आप को श्रेष्ठ उपदेशक सिद्ध करते हैं। अब ये चीज अगर आपके समझ में नहीं आएगी तो आप कभी भी सही गलत को समझ ही नहीं सकोगे। आप देखो कौन ऐसे पट्टी लगा करके और ऐसे जो है कि भाई शास्त्रों में लिखा है इसलिए ढोना पड़ रहा है। अरे भाई अगर मान लो कभी उसने लगा भी ली तो क्या पट्टी एक कोई स्थायी समाधान है? कभी कभार अगर कभी कुछ चोट लग भी गई और पट्टी अगर लगा भी ली तो क्या उससे उसका कोई धर्म भ्रष्ट हो गया, या लगाने से हो गया या नहीं लगाने से हो गया, इससे क्या लेना देना? भाई वो तब भी पैदल चलने का उसका व्रत है तो पैदल ही चलेगा, कपड़े नहीं पहनने का व्रत है तो कपड़े नहीं पहनेगा। वह अगर कभी कभार कोई आपत्ति आने पर अगर किसी भी तरह से अपने लिए कोई भी प्रोटेक्शन ले लेता है तो वह उसके व्रतों का खंडन तो नहीं हो जाता।
और ऐसे भी लोग हैं कि जिन्हें उसकी कभी कोई जरूरत नहीं पड़ती, और अगर वह प्रोटेक्शन वह कभी ले भी लें तो आपके लिए तो पट्टी क्या है, अगर मान लो बैंडेड भी लगा दी किसी ने, कोई लेप भी लगा दिया किसी ने, तो भी आप कहोगे, जब जिसको कहना ही है तो आप कोई दवाई भी लगा देगा तो भी आप कहोगे कि भाई ये दवाई क्यों लगा दी, तुम्हें शरीर से मोह होगा इसलिए सहन नहीं हुआ तो दवाई लगा ली, अब शरीर से मोह है तो फिर ये साधना कर ही क्यों रहे थे? कहने का तो कोई अंत ही नहीं है ना। शरीर से मोह है तभी तो ये आपने ये साधन अपना लिए, ये दवाई लगा ली, ये पट्टी लगा ली। कल को कह बैठेगा शरीर से मोह नहीं है तो भोजन ही करने क्यों जाते हो? नहीं समझ में आया? आप किसका मुंह रोकोगे बताओ? शरीर से मोह नहीं है तो फिर भोजन ही करने क्यों जाते हो? और यूं भी कहते हो हमारा शरीर से मोह नहीं है। तो ये सब लोग तुम्हें बेवकूफ बना रहे हैं। इन्हें कुछ करना धरना है नहीं है, कमाना खाना है नहीं है, बस दूसरे घर में चले जाते हैं, खा पी आते हैं और कहते हैं हमें शरीर से मोह नहीं है। जब कोई उपदेशक ऐसा कह देगा तो आपको क्या लगेगा बताओ? सही बोल रहा है, सही कह रहा है, लगेगा तो सही कह रहा है, बिल्कुल समझ आ रहा है। अब तुम्हें अगर ज्यादा श्रद्धा है तो नहीं लगेगा, सही नहीं लगेगा, लेकिन जिनको श्रद्धा नहीं है उन्हें तो सही लगेगा ही ना।